हेलो दोस्तों, मैं SUNITI आपके अपने चैनल HINDI MIRROR पर फिर से आपका स्वागत करती हूँ। कैसे हैं आप सब दोस्तों? आज की वीडियो हिंदी साहित्य की विधा आलोचना पर आधारित है। इस विधा में हम अर्थ और तात्पर्य के साथ कुछ प्रमुख आलोचक और उनकी रचनाओं को विस्तार से समझेंगे। साथ ही अंत में आपकी एक्सटर्नल इंटरनल परीक्षाओं से संबंधित कुछ प्रश्नों को भी लिया गया है, जिनके आप नोट्स बनाकर रख सकते हैं। दोस्तों, वीडियो आरंभ करने से पहले मेरा उन दोस्तों से अनुरोध है जिन्होंने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, वे चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन क्लिक कर दें, जिससे हमारे साथ जुड़ने के साथ हमारी नई वीडियो के नोटिफिकेशन भी उनको मिलते रहें। चलिए शुरू करते हैं आज का विषय आलोचना। चलिए दोस्तों, शुरू करते हैं आज का विषय आलोचना। यह आपके UGC NET के साथ साथ PGT, TGT और अन्य परीक्षाओं के लिए भी महत्वपूर्ण विषय है। आप इसको ध्यान से समझेंगे और देखेंगे। सबसे पहले हमने आलोचना का अर्थ लिया है। क्या होता है आलोचना का अर्थ, चलिए देखते हैं। आलोचना शब्द की व्युत्पत्ति संस्कृत के लुच धातु से हुई है। लुच का अर्थ है देखना, अतः आलोचना का अर्थ हुआ देखना, अर्थात किसी कृति की किसी कृति की सम्यक व्याख्या तथा उसका मूल्यांकन आदि करना ही आलोचना है। जब हम किसी रचना को लेते हैं और रचना की हम उसकी व्याख्या करते हैं और फिर उसका मूल्यांक मूल्यांकन करते हैं तो वह एक आलोचना होती है। जैसे हमने किसी लेखक की कोई रचना ले ली और मैंने उसका मूल्यांकन किया और उस पर व्याख्या दी अपनी, तो वह मेरी आलोचना हुई उस कृति को लेकर। तो यही आलोचना का अर्थ होता है। डॉक्टर श्याम सुंदर दास ने आलोचना शब्द का अर्थ स्पष्ट करते हुए लिखा है, साहित्य क्षेत्र ग्रंथ को पढ़कर उसके संबंध में अपना मत प्रकट करना आलोचना कहलाता है। जैसा कि मैंने अभी आपको बताया कि मैं कोई कृति ले लूं किसी भी लेखक की, फिर मैं उस पर अपना व्याख्या दूं, अपना मूल्यांकन दूं, तो वह आलोचना होती है। तो इसी तरह से डॉक्टर श्याम सुंदर दास जी ने भी लिखा है कि साहित्य के क्षेत्र ग्रंथ को पढ़कर उसके संबंध में अपना मत प्रकट करना, अपने विचार देना, वह आलोचना होती है। अब है आलोचना के प्रकार। इसमें नंबर एक पर है साहित्यिक आलोचना, फिर नंबर दो पर है वैज्ञानिक आलोचना। पहली क्या है? साहित्यिक आलोचना, फिर क्या है? वैज्ञानिक आलोचना। चलिए अब आगे बढ़ते हैं। फिर है आपके प्रमुख आलोचक और उनकी रचनाएं। जिन्होंने आलोचना की है वह प्रमुख आलोचक लिए हैं और यहाँ पर उनकी रचनाएं भी ली गई हैं।
हिंदी की सैद्धांतिक आलोचना का सही और स्तरीय रूप हमें 1920 में प्रकाशित बाबू गुलाब राय के नवरस, श्याम सुंदर दास के साहित्यालोचन, विश्वनाथ प्रसाद मिश्र के वाक्य विमर्श और रामचंद्र शुक्ल के काव्य में रहस्यवाद आदि में दिखाई देता है। ये जो लेखक हैं, ये जो साहित्यकार हैं, इनकी रचनाओं में हमें आलोचना का सही दर्शन दिखाई देते हैं और सही स्तरीय रूप भी हमें दिखाई देता है जो 1920 में प्रकाशित हुए थे। सैद्धांतिक आलोचना के क्षेत्र में रामचंद्र शुक्ल का नाम अग्रणीय है, यानी कि वो सबसे पहले आते हैं। हजारी प्रसाद द्विवेदी विचारों के समीक्षक हैं, उनमें बोध और पांडित्य का अद्भुत समन्वय है। साहित्य के मूल्यों को बदलने तथा उन्हें नवीन मानवतावादी मूल्यों से जोड़ने में उनका महत्वपूर्ण स्थान है। तात्पर्य यह है कि जो हजारी प्रसाद जी साहित्यकार हैं, उन्होंने उनके जो लेखक है, लेखन है, उसमें बोध और पांडित्य का अद्भुत समन्वय है। जो साहित्य के मूल्य हैं उनको बदलने का भी और उनको नवीन मानवतावादी से जोड़ने का भी उनमें उनका महत्वपूर्ण स्थान है। डॉक्टर नगेंद्र रसवादी आलोचक हैं। उन्होंने हिंदी आलोचना को व्यवहारिक एवं सैद्धांतिक दृष्टियों से संबंधित किया है। उन्होंने आलोचना को किससे संबंधित किया है? व्यवहारिक एवं सैद्धांतिक दृष्टियों से। और हजारी प्रसाद द्विवेदी ने क्या किया है? उन्होंने साहित्य मूल्यों को बदला और उन्हें नवीन मानवतावादी से जोड़ा। फिर है मार्क्सवादी आलोचकों में शिवदान सिंह चौहान, प्रकाश चंद गुप्त, रामविलास शर्मा तथा नामवर सिंह का नाम उल्लेखनीय है। तो दोस्तों, इस प्रकार से हमने इसमें समझा कि प्रमुख आलोचक कौन है और कब उनकी रचनाएं प्रकाशित हुई और उनकी रचनाएं कौन-कौन सी हैं, जिसमें हमने रामचंद्र शुक्ल जी के बारे में समझा, हजारी प्रसाद द्विवेदी के बारे में और डॉक्टर नगेंद्र जी के बारे में और इन सब की रचनाओं के बारे में भी समझा। चलिए अब आगे चलते हैं। एक आदर्श आलोचक की विशेषताएं क्या होती हैं? एक आलोचक तो सभी हैं, लेकिन जो एक आदर्श आलोचक होता है उसकी क्या खास विशेषताएं होती हैं ये देखेंगे। पहली है, जो पहली है आदर्श की विशेषता, आलोचक का चिंतन और बोध प्रौढ़ होना चाहिए। जो वो लिखता है, व्याख्या करता है, मूल्यांकन करता है, वह उसका चिंतन बोध होना चाहिए और प्रौढ़ होना चाहिए। फिर दूसरा है, आलोचक कोरा काव्य शास्त्री ना होकर ऐसा सांस्कृतिक चिंतक होना होना चाहिए जो अपने युग का सही दिशा दे सके। मतलब जिस युग का भी है, छायावादी है, प्रगतिवादी है, प्रयोगवादी है, जो भी वो किसी भी युग को अपनी सही दिशा दे रहा है, तो वह काव्य शास्त्री ना होकर सांस्कृतिक चिंतक होना चाहिए।
उसे रचना को केवल जीवन के एक संदर्भ में ही ना देखकर अपितु जीवन की समग्रता एवं परिपूर्णता के संदर्भ में देखकर उसका मूल्यांकन करना चाहिए। जो एक आदर्श आलोचक होगा वह चिंतन होगा, चिंतन के साथ बोध और प्रौढ़ होगा, साथ में वह काव्यशास्त्री ही न होकर सांस्कृतिक चिंतक भी होगा और वह अपनी रचनाओं को एक संदर्भ में ही पेश न करके उसकी समग्रता व परिपूर्णता के संदर्भ में उसका मूल्यांकन करके देगा। फिर अगला है, उसे अपने उत्कृष्ट विचारों के द्वारा जीवन और समाज में ऐसे वातावरण का निर्माण करना होगा जो प्रतिभाशाली रचनाकारों को महान साहित्य सृजन की प्रेरणा दे सके। जो रचनाकार हैं, जब वह उनकी आलोचना करे तो जो रचनाकार नए हैं उनको वह साहित्य सृजन की प्रेरणा देगा कि वह सही तरीके से अपने साहित्य का सर्जन करें, उनको सही दिशा प्रदान करेगा एक जो आदर्श आलोचक होगा। फिर अगला है, पांचवा है विशेषता है, आलोचक आलोचक को साहित्य, समाज तथा संस्कृति का अधिकारी विद्वान होना चाहिए। जो एक आलोचक है उसको साहित्य का भी ज्ञान होना चाहिए, समाज के बारे में भी पता होना चाहिए और हमारी क्या संस्कृति है उसके बारे में भी उसको पता होना चाहिए, उसका वह विद्वान होना चाहिए, तभी वह एक आदर्श आलोचक बन सकता है। यह आदर्श आलोचक की विशेषताएं थी। चलिए दोस्तों, इस प्रकार से हमने आपको बताया कि आलोचना क्या होती है और आलोचना जो कर रहे हैं साहित्यकार उनमें कौन-कौन प्रमुख है और उनकी रचनाएं कौन सी हैं और एक आदर्श आलोचक की विशेषताएं क्या होती हैं। अब इसी से हमने जो अभ्यास प्रश्न दिए हैं जो आपकी इंटरनल एक्सटर्नल दोनों ही परीक्षाओं के लिए महत्वपूर्ण होते हैं, इसी तरह के प्रश्न आपकी परीक्षाओं में पूछे जाते हैं जिनके आपको हम साथ के साथ तैयारी करते चल रहे हैं। पहला है, आदर्श आलोचक की प्रमुख तीन विशेषताएं कौन सी हैं। फिर दूसरा है, साहित्य में आलोचना से क्या तात्पर्य है। फिर आपका तीसरा है, पांच आलोचक के नाम लिखिए जो हम आपको पीछे बता भी चुके हैं। फिर ये है, वैष्णव की फिसलन के रचनाकार कौन है। फिर पांचवा है प्रश्न है, आलोचना शब्द की उत्पत्ति किस शब्द से मानी जाती है। तो इस तरह के प्रश्न आपके पूछे जाते हैं, ये शॉर्ट में भी आ, आ जाते हैं, लॉन्ग में भी आ जाते हैं, वेरी शॉर्ट में भी पूछ लिए जाते हैं। तो इस तरह से आपको हमने अभ्यास प्रश्न के साथ इस विषय को समझाया। अगर आपको यह वीडियो पसंद आई है तो इसको लाइक एंड शेयर करना ना भूलें। साथ में जिन दोस्तों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, लाइक नहीं किया, वो कर दे और साथ में HINDI MIRROR WITH SUNITI के साथ आप अपना प्यार और साथ ऐसे ही बनाए रखें। अगर आपको किसी भी वीडियो से रिलेटेड कुछ भी पूछना है तो आप डिस्क्रिप्शन में जाकर अपनी बात को शेयर कर सकते हैं और अगर आपको हमारी और वीडियो देखनी है तो उनके लिंक डिस्क्रिप्शन में है, आप उन लिंक पर क्लिक करके उनको देख सकते हैं।